वक्त हमारे साथ Udhampur से जुड़ चुके हैं, क्योंकि वहां से हाई प्रोफाइल सीट मानी जाती है। केंद्रीय मंत्री Jitendra Singh वहां से चुनावी मैदान में है। तस्वीर वहां की क्या बनती है, हम सीधा उन्हीं से जानेंगे। सुनील, बताइए क्या तस्वीर है वहां की अभी?
बिल्कुल नवजोत, इस समय मैं एक पोलिंग बूथ के बाहर हूं, यहां पर Udhampur जिले में टिकरी गांव में, और यहां पर इस बार जो है काफी कड़ा मुकाबला है। पिछली बार जो Jitendra Singh थे, बीजेपी के जो प्रत्याशी थे, उन्होंने साठ हजार से ज्यादा मतों से जो है कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद को उन्होंने हराया था। लेकिन इस बार उनके सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि महाराजा हरि सिंह के जो पौत्र हैं, पोते हैं, युवराज Vikramaditya Singh, वो इस समय चुनावी मैदान में है। कांग्रेस के वो इस समय यहाँ पर उम्मीदवार है। और साथ ही में जो बड़ी दिलचस्प बात यह है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कांग्रेस के उम्मीदवार को समर्थन किया है और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि महबूबा मुफ्ती की जो पीडीपी पार्टी है उसने कोई उम्मीदवार यहां नहीं उठाया है। उनका कहना है कि वो सेकुलरिज्म के नाम पर ऐसा कर रहे हैं। तो साफ तौर पर इस समय जो विपक्ष है एकजुट है यहां पर, और इसीलिए डॉक्टर Jitendra Singh जो है उनके लिए इस समय जो चुनावी जो है काफी बड़ी मुश्किल है इस समय, क्योंकि इस समय वो एक संयुक्त तौर पर जो विपक्ष के जो उम्मीदवार है उनका सामना कर रहे हैं। लेकिन बीजेपी के लिए मुश्किलें इतनी कम नहीं है, और भी कुछ ज्यादा मुश्किलें हैं, क्योंकि बीजेपी के जो पूर्व नेता है चौधरी लाल सिंह, जो कि यहां पर Udhampur lok sabha क्षेत्र से दो बार सांसद रह चुके हैं, वो बागी बन गए और उन्होंने अपनी अलग पार्टी बनाई है, डोगरा स्वाभिमान संगठन, और वो भी चुनावी मैदान में है। तो और साथ ही में पैंथर्स पार्टी के भी एक नेता हैं हर्षदेव सिंह, वो भी चुनावी मैदान में है। तो चार राजपूतों के बीच में ये चुनावी मुकाबला है। बीजेपी के सामने कड़ी चुनौती है, लेकिन यहां पर जो बीजेपी के प्रत्याशी है, जो कि केंद्रीय मंत्री भी है डॉक्टर Jitendra Singh, वो पूरा विश्वास जता रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो मैजिक है, जादू है, वो अभी भी बरकरार है। और साथ ही में वो कह रहे हैं कि उन्होंने बतौर सांसद यहां पर कई विकास कार्य करवाए, यहां पर कई बड़े-बड़े प्रोजेक्ट ले आए। अ, मैं इस समय जिस पोलिंग बूथ के बाहर हूं, ये टिकरी गांव में है, और यहां पर अभी जो है मतदान अभी थोड़ी देर बाद शुरू होने वाला है, सात बजे। आप देख सकते हैं कि कड़ी सुरक्षा के बीच यहां मतदान शुरू होगा। और अगर नवजोत मैं आपको दिखाऊं कि वहीं पर अगर मैं अपने कैमरा पर्सन से कहूं, वो त्रिकूट पर्वत है, वहां पर मां माता वैष्णो देवी का दरबार भी है। मेरे कैमरा पर्सन आपको दिखा रहे हैं, मनमोहक दृश्य है। और लेकिन इस बार अभी ये देखना बाकी है कि मां वैष्णो देवी अपना आशीर्वाद किसे देती हैं, डॉक्टर Jitendra Singh को, युवराज Vikramaditya Singh को, वो यहाँ की जनता ही तय कर पाएगी। हमारे साथ इस समय कुछ सुबह सुबह कुछ वोटर आए हैं यहाँ पर, वो भी जुड़ गए हैं। हम सीधा इन्हीं से पूछते हैं, Udhampur की जनता से पूछते हैं।
सुनील, सीधा मुद्दों पर बात कीजिए कि इस बार
जी, आपका नाम?
मेरा नाम एक्स सर्विसमैन
जनता जब अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेगी तो मन में, जहन में कौन सी ऐसी बात होगी जो सोच कर जाएंगे बटन दबाने के लिए?
बिल्कुल बिल्कुल नवजोत, आप बताइए कि इस बार मुख्य मुद्दा क्या है चुनाव में आपके लिए कि जिसको ध्यान में रखकर आप वोट देंगे?
विकास।
विकास। अच्छा, तो धारा 370, 35 ए को लेकर भी बड़ी राजनीति हो रही है हाल फिलहाल में, वो भी क्या कोई मुद्दा रहेगा?
वो तो मुद्दा रहेगा ही रहेगा जे एंड के का जब तक जे
अच्छा जी, आप क्या चाहते हैं कि 370 हटना चाहिए, रहना चाहिए?
नहीं, विकास के लिए तो जे एंड के लिए तो हटना चाहिए ये।
हटना चाहिए।
हाँ।
अच्छा अच्छा, हमारे साथ कुछ और वोटर भी जुड़े हैं, हम इनसे भी बात करते हैं। अच्छा अच्छा, आप बताइए हमें कि आप बताइए कि जो वो इस बार जो मतदान होगा यहाँ पर Udhampur में, विकास कार्य आपने कहा कि सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा, 370 भी मुद्दा, क्या डॉक्टर Jitendra Singh ने पिछले पांच साल में पांच साल में यहाँ पर विकास कार्य किए?
बहुत काम किए उन्होंने इधर।
अच्छा,
एम्स वगैरह इधर आए हैं।
हाँ हाँ,
हमारे इधर देवक नगरी है, देवनगरी का उन्होंने उद्घाटन कराया, अभी पीछे काम अभी चालू होगा।
बिल्कुल।
हैं, ऊपर उधर भद्रवाह किश्तवाड़ में उन्होंने टनल का काम शुरू करवाया।
अच्छा, तो लेकिन इस बार बिल्कुल
काम तो कराया है बोल, क्योंकि वो उनके काम जो बड़े काम है वो हमारी पब्लिक को, जो छोटे गांव के लोग हैं उनको दिखाई नहीं देते हैं कि वो सोचते हैं हमारी गलियां बने, वो गलियों के बारे में सोचते हैं, बड़े कामों का उनको पता नहीं चलता कि क्या इधर हो रहा है।
अच्छा, इस बार जो महाराजा हरि सिंह के जो पौत्र हैं, पोते हैं, युवराज Vikramaditya Singh, वो भी चुनावी मैदान में हैं। उनके जो पिता हैं डॉक्टर करण सिंह, चार बार यहाँ से सांसद रह चुके हैं, तो उनका चांस क्या कहते हैं आप उनकी उम्मीदवारी के बारे में?
देखो, बात ऐसी है कि हम उनको कभी शक्ल में भी नहीं देखा। आदित्य सिंह कौन है, डॉक्टर करण सिंह भी हमने फोटो में देखे हैं, कभी हमारे बीच में आए नहीं वो। तो हम कैसे बोलें कि क्या उनको हम जानते ही नहीं जब, जब शक्ल से।
सुनील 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 आप बात कीजिए, हम।